आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं yes bank स्टॉक के बारे में। एक वन साइडेड अपट्रेंड के बाद अगर इस स्टॉक के फोर आवर के चार्ट को आप देखते हैं तो आप पाएंगे कि लास्ट कुछ दिनों से ये स्टॉक 17 और 16 के बीच में कंसोलिडेट होते हुए दिख रहा है। एज ऑफ now जिस प्रकार से मार्केट का ट्रेंड थोड़ा वोलेटिलिटी सितंबर के मंथ में दिख रहा है तो आपको तैयार होना चाहिए फोर्टीन रुपीज सेवेंटी पैसे टू फिफ्टीन रुपीज तक के रिट्रेसमेंट के लिए। अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड है, horizon more than two year या फिर मीडियम टू लॉन्ग टर्म है तो नो प्रॉब्लम, आप होल्ड कर सकते हैं। लेकिन जो शॉर्ट टर्म ट्रेडर हैं वो इस समय बाइंग करने से बचेंगे। रिट्रेसमेंट या फिर फिफ्टीन रुपीज के आसपास की लेवल एक अपॉर्चुनिटी हो सकती है बाइंग के पर्पज से। और टारगेट तो हमने आपको कहा ही है कि 17 के ऊपर सस्टेन करने पे इजीली टारगेट इस स्टॉक में 24 टू 26 तक के आपको देखने को मिलने वाले हैं। 20 तक का पहला target within maximum two month. और जिस प्रकार से आरसी की भी न्यूज आते हुए दिखी है तो 28 टू 30 तक के मैक्सिमम दिवाली तक के ड्यूरेशन में आपको दिख सकता है। एक दूसरा स्टॉक मैं आपको रिकमेंड करना चाहूंगा, उस स्टॉक का नाम है एडोर फॉन्टेक, A D O R F O के नाम से अगर आप सर्च करते हैं तो आप पाएंगे एडोर फॉन्टेक लिमिटेड। इस स्टॉक में मेरा व्यू काफी बुलिश है, फंडामेंटली कंपनी काफी बेहतरीन है और जो इसके प्रमोटर है उन्होंने अपनी होल्डिंग दो ढाई परसेंट के आसपास की बढ़ाई है और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में इस स्टॉक में 11 परसेंट तक की तेजी दिखी और इस ये स्टॉक इस समय ऑल टाइम हाई पे ट्रेड हो रहा है। मेरा पर्सनली व्यू बुलिश है, इन्वेस्टमेंट के पर्पज से भी बाइंग किया जा सकता है। वेल डिविडेंड पेइंग स्टॉक है, अराउंड फोर परसेंट के आसपास की डिविडेंड पेइंग है और स्टॉक पी देखेंगे 12 के आसपास है, जबकि R O C R O E around twenty और 26 है। और जब भी कहा जाता है कि R O C R O के नीचे अगर पी हो तो वो कंपनी अंडर वैल्यूड माना जाता है। इसका टारगेट 150 200 तक के easily within maximum one year के ड्यूरेशन में दिखने वाला है। अगर इस स्टॉक को more than two to three month के ड्यूरेशन के लिए होल्ड करते हैं तो 100 टू 120 यानी पर शेयर इस स्टॉक में देखें तो इजीली आपको 30-40 रुपीज तक यानी 50 परसेंट तक के रिटर्न मिलने वाले हैं।